और मैं इस वीजे के लिए मैं अपलाई करने जा रहा हूं, मैं पाकिस्तान की जो एमबेसी है हमारे भारत में, मैं मंडे को साड़े बार बज़े जा रहा हूं, गुलाम हेदर को वहां पर पहुंचाए, गुलाम हेदर से एक अप्लीकेशन, उसका अधार कार, उसका पैचान पासपोर्ट की फोटोकपी, एक अपनी ऐमबेसी से पाकिस्तान ऐमबेसी में भारत में, मैं सौमार और मंगलवार को, मैं पाकिस्तान ऐमबेसी से उसको रिशिव करुआ, मैं उसके विजे की अपलाई करू आ हूँँ, फिर मैं अपने भारत बहुरेल के देने वाला हूं, मेरा नोट कीजिए क्योंकि समय बहुत हो चुका, क्योंकि समय आ चुका क्योंकि कानू लाग होना तो उसके बच्चे नहीं मिल पाएंगे क्योंकि ये समय आ चुका क्यों मैं अभी एक चैनल के माड़म से यही बात कर रहा था कि आप गुलाम हेदर को बोले रोसल अली जी जो उसके वकीर है उनको बताए कि एक अपने डॉकुमेंट्स लेके वहाँ पर एक उनकी पाकिस्टान की एमबेसी के बार आपकी पाकिस्टान की एमबेसी के बार एक एक नमबर लिखा होता है जिसको वो फैक्स बोलते हैं फैक् से यहां से 5.5 km है पाकिस्तान की मैं उसको करेंगा, रिचीव करके मैं उसको भार्त की उचायोग में एक एप्लीकेशन लगाके मैं देंगा, पाकिस्तान का वीजा उसको तुरंध से मिल जाएगा, ये कारिय होगा डॉक्टर रोशन अली जी के मादम से इसको बहुत सीरिस लीजी है आप लोग बहुत मैं एहम वीडियो बना के भेज रहा हूँ बहुत बहुत एहम वीडियो है तन्वीर जी आपने मैंने कहा था कि मैं पाकिस्तान के लिए हूँ वो भी मैं आपको आपका खसूसी प्रिक्रिया है क्योंकि इसमें कानूं सी एक कानूं यह होता है कि अगर कोई कोई भी कहीं विदेश में या कहीं दुनिया में रहता है तो वो सी एक कानूं के तहत वो अपना पक्स रख सकता है तो उसको कोई भारत से या किसी बे निकाला नहीं जा सकता और उसको नागरिते मिल सकती है लेकिन अगर जो रोसन जी जी है वकील है उनके गुलाम हेदर के मैंने एक वीडियो देखी बहुत ही उन्हें सेंसिल वीडियो बनाई थी बहुत एक दुख़वरी वीडियो बनाई कि उसको मेरा दिल बहुत वहा है तो मैं उनके मादम से, चैनल के मादम से कहूँगा कि अपने, लेकिन ये कारिये रोसन अली जी ही कर सकते हैं, क्योंकि गुलाम हिदर अपना अधार कार्ड, अपना पैचान पत्तर, हुन टाइम आपड़ गुलाम हिदर क्योंकि मैं चाहता हुआ कि गुलाम हिदर के बच्चे मिले, गुलाम हिदर का जो गरिव इंसान है, एक सच्चा इंसान है, उसकी मदद हो जाये, मैं मेरे दिल में कोई आज में बहुत कि दो कि अब सबको पता कि कानून लागू होने जा रहा है इसमे क्या होता है कि कोई भी बंदा कहीं रहता है तो वो उसको अपनी application लगाके वहां का नागरिक बन सकता है तो इसमें एपी सिंग को भी मुद्दा मिल जाएगा लेकिन मैं कौँगा ये समय अभी हमारे पास बचा है कुछ हमारा अभी डेड़ महिना है लेकिन हमें दो से तीन दिन में ये पूरी जो प्रिकरिया है ये पूरी करने पड़ेगी इसको कौन कर सकता है ये रोशन अली जी कर सकते है क में उसको अपने भारत जो उचाय होगए उसको वीजा मिल जाएगा और भारत आएगा तबी उसके बच्चों की बात बनेगी सूरिय कुमर वर्मा जी जी सूरिय साब नमस्कार सर कैसे हो आप बहुत अच्छे हैं हम आप यह कैसे हैं और मर्केर साब आपको भी असलाम अलेकुम मेरी बेन आप उनके वकील है और हम भारत के लोग है एक बारत के एक पिता की बात रखी हम लोगों हम कहेंगे कि एक पिता का सम्मान रखा है एक चार बच्चों को लेके पाकिस्तान से हमारे भारत में घुशके बैटी है तो इसका एक हमने हल निकालना बहुत जल्द से जल्द हमने इसका हल निकालना बहुत जरूरी है क्योंकि यह हल एक आपके जो गुलाम हिदर के वकील है आपके द्वारा ही ये निकला जाएगा कि मैं कहूंगा कि आप उनका एक पासपोर्ट का फोटो कोपी और एक आदार कार्ड जो भी है उसके डॉकुमेंट्स हैं आप एक फैक के मादम से जो हमारे भारत में है उसकी जो पाकिस्तान है उसमें आप एक अपलाई करें वहां से म इसको क्लेक्ट करूँगा मैं भारत उचायगे में दूगा और भारत उचायगे में एक लेटर लिखे दूगा जिसके तह最近 में कि प्रिकरिया पूरी हो जाएगी ये मैंने कानूनी सलाकारा से मैं बहुत दिन से लगा sigui ये करिक्रिया बहुत पूरी हो चुकी है अगर आप कोई इस पे रोशनी डालते हैं हो या कोई अगर आप चाते हो यह हो जाए तो और यहां से आप जो हैं वेरिफिकेशन कराएंगे वो लेटर आपकी 17 ग्रेड प्रकसर होगा तो उन से जो हमें इंवाइट करेंगे आप मुझे पी इंवाइट करेंगे और गुलाम हदर को भी इंवाइट करेंगे तो अकेला में नहीं छोड़ना चाहता हूँ, आप पर मुझे भरोसा है, लेकिन आज तक हमें इस गुलाम हिदर के केस में जितने भी लोग मिले हैं, गुलाम हिदर की मदद करने वाले वो आखर में वो गुलाम हिदर के दुश्मन ही थाबित हुए, हमें आप पर विश्वास से आप पर यकीन है, इसलिए गुलाम हिदर एक तो पड़ा लिखा नहीं है, वो सही जलग का अंदाव उसको का नहीं है, इसलिए मैं उसको अकेला नहीं छोड़ सकता हूँ, आप तो मैंने पहले भी कहा था, मुझे राप्ते में रहें, आप प्राइटली काइंडी मेरा न आप यकिनन दिलेर इंसान है, लेकिन पूरे हंदुस्तान की एक करोड़, एक अरब 40 करोड़ आवाम में से कोई एक बंदा भी वो नहीं निकला है, जिसमें ये आउफर की हो, कि मैं इन्वीटेशन भेजता हूँ, मैं स्पॉनसर करता हूँ गुलाम हिदर को रोशनल यजी को, कुरा वर्मा एक वाहिद इंसान है, जिसमें इस्पॉनसर किया, जिसमें वर्बला बगेर किसी खोफ के, बगेर किसी डर के, उसमें ये उफर किये कि मैं आप लोगों को इन्वाइट करता हूँ, हाला कि मुझे पता है, हिंदुस्तान की एटेश है, हिंदुस्टान की करते हैं इसके बावजूद भी आप सपोर्ट करना चाहते हैं आप तो हम सलाम केश करते हैं आप यहां की जो परविशन है वो आप हमें यहां से पहुचाएंगे फिर कर प्कार करков कर दो पीडिया करने जा रहा हूं मैं फाके ज वीजय के लिए मैं अपविशन हमारे इस इंश्च पूरी कर्चुछ Cynthia और मैं इस वीजे के लिए मैं अपलाई करने जा रहा हूं मैं पाकिस्तान की जो एमबेस्जी है हमारे भारत में में मंदे को साड़े बारा बज़े जा रहा हूं रोशनरी जी मैं वहां पर जाकर एक आपके चैनल के मादम से मैं एक वीडियो बना के बेजूँगा वो आपको अपने आपका जो है क्लाइंट है गुलाम हिदर उसके जो डोकमेंट्स है इसमें मैं आपको एक एमरीकेशन के लिए जो आपकी पूरी जो पूरी जो रिपोर्ट है देखिए हमारे बारत में कानुनी एक आफाई आर दर्ज होती है एक उसकी रिपोर्ट आपके पाकिस्ता आप जरूर बेजे यह आपको भी जानकारी है क्योंकि एक आफाई आर दर्ज के वेरे उसके चार बच्चे और उसकी पत्री वहां से गायव है और वो भारत में है हमारा कानुन देखिए मैं कानुन पढ़ा हूं मैं कानुन रोशन अभी जी मेरी बात को समझेंगे वहां प कार से लिखने के बाद मैं उनसे गुजारिश करूंगा और वहां पे जो जो हमारी बाहर तो चाहिए वगए उसमें दूँगा उसमें गुलाम हेदर को वकी उसके वीजे के लिए और जो अपने रोसर नहीं है उनके लिए समी के लिए ये एक रस्ता खुल जाएगा ये मैंने आज ही सला किया है और इसलिए मैं आया हूं क्योंकि जो कानून हमारे सीए लागू होने वाला है इसमें क्या है कि आपको पता कि कोई भी किसी भी देश में रहता है तो वो अपनी मानता रख सकता है अरे मैं कहता हूं तनवीर जी यह आप यह एक सीरिस बात है यह सीरिस इस मसलिय को एक بहुत सीरिस लेदा क्योंकि दो देश वी बात है अक पता